हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश कुमार अपने Rakesh mathematics triple zero YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम सिद्ध करेंगे कि किसी भी triangle के तीनों कोणों का जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री होता है, यानी कि angle A plus angle B plus C equal to एक सौ अस्सी डिग्री। इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक triangle बनाते हैं। ए बी सी एक triangle लेते हैं जिसमें एंगल ए को हम ए एक मानते हैं, एंगल बी को दो मानते हैं और एंगल एक सी को तीन मानते हैं। अब बिंदु ए से होता हुआ भुजा बी सी के समांतर रेखा डी खींचते हैं। यहाँ डी जो है वो पैरेलल है बी सी के, ये हमको याद रखना है। और ये बिंदु बी से होकर जाती है, तो हम यहाँ देखते हैं क्या कि angle D A E, angle D A E पूरा जो एंगल है वो एक रेखा पर स्थित है, यानी एक रेखीय कोण है। ये पूरा एंगल जो है वो एक रेखीय कोण है, यानी angle D A E equal to एक सौ अस्सी डिग्री। चूँकि हम जानते हैं कि एक रेखीय कोण होता है जो एक सौ अस्सी डिग्री होता है, उसका एक सौ अस्सी डिग्री होता है। और ये angle, angle D A E तीन कोण में विभाजित है, angle D A B, B A C और सी ए ई। तो हम इसको तीन पार्ट्स में लिख सकते हैं, तो ये तीनों का जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। तो angle four plus angle one plus angle five equal to एक सौ अस्सी डिग्री। पुनः हम क्या देखते हैं, पुनः हम देखते हैं क्या कि चूंकि डी ई बी सी के पैरेलल है और दो समांतर रेखाओं को यहाँ ए बी तिरछी रेखा काट रही है, ए बी तिरछी रेखा इधर काट रही है और उसी प्रकार से डी ई जो और बी सी पैरेलल रेखा है इसको ए सी तिरछी रेखा काट रही है। तो हम एकांतर के नियम से, एकांतर कोण के नियम से, एकांतर कोण के नियम से, नियम से हम जानते हैं कि जब दो समांतर रेखाओं को एक तिरछी रेखा काटे तो एकांतर कोण बराबर होते हैं। इस प्रकार यह हो सकता है कि डी पैरेलल है बी सी और ए बी उसको रेखा काट रही है, तो एकांतर कोण दो और चार बराबर होंगे। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि एंगल चार जो है एंगल दो के बराबर है। उसी प्रकार हम देखते हैं कि डी पैरेलल है बी सी और उसको ए सी तिरछी रेखा काट रही है, तो इस प्रकार हम देखते हैं कि एकांतर कोण पाँच तीन के बराबर है, तो लिख सकते हैं एंगल पाँच इजकल टू एंगल तीन। हम मान लेते हैं इसका समीकरण एक है। आप क्या करते हैं, इस समीकरण में इसका मान रखते हैं, तो लिखते हैं कि समीकरण एक से, समीकरण, समीकरण एक से लिख लेते हैं हम अगर, तो एंगल चार की जगह रखना होगा एंगल दो, तो एंगल दो प्लस एंगल एक प्लस एंगल पाँच की जगह एंगल तीन, एंगल तीन इजकल टू एक सौ अस्सी डिग्री।
इस प्रकार हम इसको सीधा करके लिखते हैं एंगल, तो एंगल एक प्लस एंगल दो प्लस एंगल तीन इजकल टू एक सौ अस्सी डिग्री। एंगल एक हमने माना है ए को, देखिए एक एंगल ए है, दो एंगल बी है और तीन एंगल सी है। तो ए के जगह हम एंगल ए लिख सकते हैं, दो के जगह एंगल बी लिख सकते हैं और तीन की जगह एंगल सी लिख सकते हैं। इसका इजकल टू एक सौ अस्सी डिग्री। इस प्रकार हमने सिद्ध किया कि किसी भी triangle के तीनों कोनों का जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री होता है। हमको यह proof, यही proof करना था यहाँ। इस प्रकार ये सिद्ध हुआ कि किसी भी triangle के तीनों कोनों का जोड़ 180 डिग्री होता है। और भी इस प्रकार के नए वीडियो को अगर आपको देखना है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें ताकि मैं, मुझे नए वीडियो बनाने का प्रोत्साहन मिले। Thank you.